हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Unacademy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। मैं बताना चाहूँगा कि आप सबके लिए एक नया फाउंडेशन कोर्स आया जा रहा है। यह एक बैच है और इस बैच में अलग-अलग टीचर, यह एक साल का बैच होगा, बारह महीने की इसकी ड्यूरेशन होगी और यह बारह महीने का जो यह बैच होगा इसमें अलग-अलग टीचर आपको आ, सारे सब्जेक्ट कवर करेंगे। जैसे आपके आशीष सर हैं और आशीष सर के द्वारा आपको साइंस एंड टेक कवर किया जाएगा, ये साइंस एंड टेक आपको कवर करेंगे। साथ ही साथ मैं आपको बताना चाहूँगा भरत सर हैं, ये आपका इन्वायरमेंट वाला टॉपिक कवर करेंगे। गौरव सर है, ये इंडियन POLITY वाला टॉपिक आपका कवर करेंगे। जीएस का मुकेश सर है, सोशियोलॉजी जीएस वाला पोर्शन। मैं खुद यहाँ पर फिजिकल GEOGRAPHY कवर करूँगा, कंप्लीट फिजिकल GEOGRAPHY, और साथ ही साथ अनूप सर जो है ये वर्ल्ड GEOGRAPHY आपका कवर करेंगे। पहली चीज़, यह जो कोर्स होगा यह आपके UPPSC की अगर आप तैयारी कर रहे हैं, UPPSC ही क्यों, अदर एग्जाम की भी अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं यह जो कोर्स है आपके लिए एक काफ़ी बेनिफिशियल होने वाला है। क्योंकि यह कोर्स एक फाउंडेशन कोर्स है, बेसिक से स्टार्ट किया जाएगा, जीरो लेवल से आपको स्टार्ट किया जाएगा और आपको हायर लेवल तक की चीज़ें बताई जाएंगी। इस फाउंडेशन कोर्स का मेन उद्देश्य क्या है कि अगर आप 2022 के लिए UPPSC की तैयारी कर रहे हैं तो आप सही गाइडेंस प्राप्त कर सकें, कम फीस में अच्छी एजुकेशन, अच्छे टीचर्स की गाइडेंस में के द्वारा आप अपने आप को सही दिशा में ले जाएं और अपनी तैयारी को एक अलग मुकाम तक पहुंचाएं। तो चूंकि यह फाउंडेशन कोर्स है UPPSC के लिए 2022 के लिए, तो मैं यहाँ पर फिर से बता दूं आपको कि आशीष सर साइंस और टेक यहाँ पर कवर करने वाले हैं आपका, भरत सर है इन्वायरमेंट कवर करेंगे, गौरव सर है इंडियन POLITY, मुकेश सर आपका जीएस का सोशियोलॉजी का पोर्शन, और मैं हूँ फिजिकल GEOGRAPHY वाला पोर्शन आपको कवर करूँगा, और अनूप सर है यह वर्ल्ड GEOGRAPHY कवर करेंगे। ट्वेंटी फोर्थ फरवरी से यह वाला कोर्स आपका स्टार्ट हो रहा है, यह बैच स्टार्ट हो रहा है ट्वेंटी फोर्थ फरवरी से, यानी आप आज ट्वेंटी फर्स्ट है, दो तीन दिन बाद ये आपके कोर्सेज स्टार्ट हो जाएंगे। <clears throat> अब सबसे बड़ा क्वेश्चन ये है कि जो ये कोर्स है या ये जो बैच स्टार्ट हो रहा है, इस बैच में आखिर में आप कैसे इसका बेनिफिट उठा सकते हैं। तो मैं बताना चाहूँगा कि इस कोर्स का बेनिफिट उठाने के लिए आपको Unacademy के प्लस सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा, प्लस से जुड़ना पड़ेगा, प्लस कैटेगरी से जुड़ना पड़ेगा, और इसमें आपको मैं बताना चाहूँगा UPPSC कैटेगरी से जुड़ना पड़ेगा। और इसके संदर्भ में यहाँ पर आपको कुछ प्राइस के बारे में बताना चाहूँगा कि अगर आप प्लस सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको प्लस सब्सक्रिप्शन कितने महीने का, कितना उसका फीस है और किस तरीके से आप उसको ले सकते हैं। देखिए, एक्चुअल प्राइस जो है वन मंथ का वो आपका फोर्टीन हंड्रेड है, यानी चौदह सौ रुपये इसका प्राइस है एक महीने का। अगर एक महीने का आप सब्सक्रिप्शन ले रहे हैं तो चौदह सौ रुपये आपको पे करना पड़ेगा। आप UPPSC की कैटेगरी पे जाइएगा, वहाँ पर आपको Unacademy गेट सब्सक्रिप्शन ऑप्शन आएगा और वहाँ से आसानी से आप प्लस सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। तीन महीने का अगर आप देखेंगे तो तीन महीने का जो है वह आपका चार्ज है थर्टी फाइव हंड्रेड। वहीं सिक्स महीने का आप ले रहे हैं हाफ ईयर का, तो आपको सिक्स मंथ का जो चार्ज है वो आपका फिफ्टी सिक्स हंड्रेड है। मंथली अगर देखा जाए तो नौ सौ तैंतीस रुपये के करीब आपको यहाँ पर पड़ता है, ठीक है ना। अब बात कर लेते हैं ट्वेल्थ मंथ का। तो ट्वेल्थ मंथ का चार्ज जो है वो आपका सेवन थाउजेंड है और ट्वेंटी फोर्थ मंथ का यानी दो साल का अगर आप ले रहे हैं तो दो साल का सब्सक्रिप्शन ले रहे हैं तो केवल और केवल पर मंथ इसके संदर्भ में अगर बात करें तो केवल थ्री फिफ्टी यानी तीन सौ पचास रुपये आपको यहाँ पर पे करना पड़ेगा। और इसका दो साल का जो कोर्स का प्लस सब्सक्रिप्शन का जो चार्ज है वो एट थाउजेंड फोर हंड्रेड रुपीज़ है। <clears throat> तो अगर हम लोग इस प्लान की बात करें तो आप तो अपनी आवश्यकता अनुसार इसको चूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर आपकी तैयारी एक लंबा समय देना चाह रहे हैं, अच्छे तरीके से तैयारी करना चाह रहे हैं और पैसा ज़्यादा इन्वेस्ट भी नहीं करना चाह रहे हैं और लंबे समय के लिए सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं, तो आप यह ट्वेंटी फोर्थ मंथ का जो है यानी दो साल का जो सब्सक्रिप्शन है इसको आप ले सकते हैं एट थाउजेंड फोर हंड्रेड में, ठीक है। अब सबसे बड़ी चीज़ है कि आपको एक कोड दिया जाएगा, ये है मेरा कोड। और अगर इस कोड की बात करें तो ANKUR YADAV, यह पूरा मेरा कोड है Ankur Yadav dash nine one four one. इस कोड का आप यूज़ करेंगे तो आपको टेन परसेंट का वहीं डिस्काउंट मिल जाएगा। यानी अगर एक मंथ का आपने फोर्टीन हंड्रेड का लिया है सब्सक्रिप्शन तो टेन परसेंट का आपको डिस्काउंट मिलेगा और आपकी जो फीस हो जाएगी वो बारह सौ साठ रुपये हो जाएगी। <clears throat> वहीं अगर तीन महीने का ले रहे हैं तो तीन महीने पे भी आपको डिस्काउंट मिलेगा और तीन महीने की फ़ीस जो हो जाएगी, जो पहले थर्टी फाइव थी, वो आपकी three thousand one hundred fifty rupees हो जाएगी। उसी तरीके से सिक्स मंथ का, उसी तरीके से ट्वेल्थ मंथ का और उसी तरीके से ट्वेंटी फोर मंथ का। तो अलग-अलग <clears throat> अपनी आवश्यकता अनुसार इसे आप ले सकते हैं। कोड आपको मैं बता दूं, Ankur Yadav dash nine one four one, यह आपका कोड है। इस कोड का यूज़ करके आप टेन परसेंट का डिस्काउंट प्राप्त कर सकते हैं। और आपको वहाँ पर जाना है, इस कोड को डालना है, प्रोसीड टू पे पे करना है और आपका सब्सक्रिप्शन डन हो जाएगा। मैं यहाँ पर एक चीज़ और क्लियर कर दूँ, यह अच्छा मौका आपके लिए इसलिए भी होता है क्योंकि अभी <clears throat> फर्स्ट मार्च से एक मार्च से आपका UPPSC कैटेगरी की अगर हम लोग बात करें तो जैसे जो एजुकेटर होते हैं उनका कोड आप डालते हैं या यूज़ करते हैं तो आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट प्राप्त होता है। लेकिन फर्स्ट मार्च से यह डिस्काउंट कम हो जाएगा और केवल आपको फाइव परसेंट का डिस्काउंट प्राप्त होगा। तो टेन परसेंट और फाइव परसेंट में डिफरेंट आ जाएगा। तो कोशिश करिए कि फर्स्ट मार्च से पहले, फर्स्ट मार्च से ही क्यों, ट्वेंटी फोर्थ मार्च आपका फरवरी से यह बैच स्टार्ट हो रहा है, तो उसी दिन से आप या उससे पहले भी, आज से कल से जब भी आपको उचित लगे आप इस सब्सक्रिप्शन को ले सकते हैं, प्लस से जुड़ सकते हैं Unacademy प्लस से और इसका बेनिफिट उठा सकते हैं। ठीक है, तो टेन परसेंट का डिस्काउंट अभी फर्स्ट मार्च तक आपको मिलेगा। इस महीने तक फर्स्ट मार्च से आपका जो डिस्काउंट होगा वह आपका कम हो जाएगा। <clears throat> तो इस कोड की जहाँ मैंने अपना कोड दिया हुआ है उसका यूज़ कर सकते हैं, यहाँ पे कोड है और इसका यूज़ कर सकते हैं, तो इसको ध्यान में रखें। अच्छा, अब मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा कि आखिर में Unacademy के प्लस क्लासेस से आप क्यों जुड़ें, तो उसके बारे में भी मैं यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा। जैसे आप फ्री क्लासेस किसी टीचर के देखते हैं तो पहली चीज़ तो आपका कंप्लीट syllabus कवर नहीं किया जाता है। कोई पर्टिकुलर टीचर के द्वारा अलग टॉपिक ले लिया जाता है, उसको कवर कर दिया गया, कल दूसरा टॉपिक, यानी कंप्लीट syllabus आपका कवर नहीं होने पाता है। और इससे कम पैसे में, कम बजट में आपको कहीं किसी कोचिंग में भी जाएंगे तो आपको सारी चीज़ें कवर नहीं हो पाएंगी। अलग-अलग एजुकेटर यहाँ पर चीज़ों को पढ़ाते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आपको GOVERMENT पढ़ना है या हिस्ट्री पढ़ना है तो आपको केवल कोचिंगों में एक हिस्ट्री के ऑप्शन मिलते हैं, लेकिन यहाँ पर टीचर्स आपके काफ़ी टीचर जो हिस्ट्री पढ़ाने वाले हैं वो आपको मिल जाएंगे। साथ ही साथ यहाँ पर GOVERMENT पढ़ाने वाले कई टीचर मिल जाएंगे, प्री मेंस के syllabus आपके कवर हो जाएंगे। साथ ही साथ एक चीज़ और ध्यान में रखिएगा कि आपको रिकॉर्डेड वीडियोस यहाँ पर प्राप्त होते हैं। जैसे मैं यहाँ पर थोड़ा सा डिस्कस कर देता हूँ कि फ्री क्लासेस में आपको लिमिटेड syllabus ही कवर किया जाता है, यहाँ पर आपका कंप्लीट syllabus कवर होता है। <clears throat> ओकेजनल प्रैक्टिस टेस्ट होते हैं, लेकिन यहाँ पर <clears throat> फ्री क्लासेस में ओकेजनली कभी कभार प्रैक्टिस टेस्ट हो जाते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको अनलिमिटेड प्रैक्टिस सेट मिलते हैं, टेस्ट मिलते हैं। अगर हम लोग बात कर लें इसको Unacademy प्लस से, ओकेजनल पीडीएफ नोट्स मिल पाते हैं कभी कभार, यहाँ पर कंप्लीट आपको पीडीएफ नोट्स भी मिल जाते हैं। और आपकी रही बात अगर कोई डाउट्स है तो आपका स्पेशल क्लासेस में क्लियर नहीं हो पाते हैं उतनी अच्छे से, और अगर आपको कोई डाउट्स रह गया भी है रिकॉर्डेड वीडियो के दौरान तो आप इसको कवर पूछ नहीं सकते, लेकिन ऑल डाउट सॉल्व किए जाते हैं टॉप एजुकेटर के द्वारा आपको यहाँ की क्लासेस में। ठीक है, तो ये सारी बेनिफिट्स आपको देखने को प्राप्त होते हैं। आप घर बैठे यहाँ पर आसानी से Unacademy से जुड़कर आप अपनी तैयारी को कर सकते हैं। चूँकि यह कोर्स एक फाउंडेशन कोर्स है, एक फाउंडेशन बैच है और यह फाउंडेशन बैच है, एक बारह महीने का यह बैच है जिसमें आपके सारे syllabus आपको बेसिक से लेकर आपका बड़े लेवल तक, हायर लेवल तक चीज़ें यहाँ पर कवर की जाएंगी। साथ ही साथ आपको एजुकेटर आए हुए क्वेश्चन और किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं उनके भी संदर्भ में यहाँ पर आपको बताने का काम करेंगे। ठीक है, तो ये चीज़ें हैं, मैंने आपको बताया कि क्यों आप Unacademy प्लस से जुड़िए। साथ ही साथ मैं आपको बताया कि अभी जो ट्वेंटी फोर्थ फरवरी है, ट्वेंटी फोर्थ फरवरी से यह बैच स्टार्ट हो रहा है, लक्ष्य करके यह बैच है। इसमें अलग-अलग टॉप एजुकेटर आपको गाइड करेंगे और आपकी तैयारी में भरपूर आपकी सहायता करेंगे। तो ये हो गया। मैं यहाँ पर कुछ चीज़ें आपको बताना चाहूँगा, जैसे syllabus के संदर्भ में अगर UPPSC के syllabus की हम लोग बात कर लें तो आपको पता है कि UPPSC का भी syllabus जो है UPPSC. अच्छा, एक चीज़ मैं आपका और बताऊं, अगर Unacademy UPPSC UPPSC से जुड़ते हैं तो आपको यहाँ पर बीओ के एग्ज़ाम होते हैं, उनकी भी तैयारी के लिए टीचर मिलेंगे, बैचेस मिलेंगे। साथ ही साथ आपको मैं और बता दूं कि आप यूपीएसआई की तैयारी कर रहे हैं, यूपी ट्रिपल एस सी से रिलेटेड जितने भी एग्ज़ाम होते हैं, लोअर PCS के एग्ज़ाम हो गए और UPPSC वाले एग्ज़ाम तो होते ही हैं। तो इन सारी चीज़ों के लिए आपको यहाँ पर टीचर अवेलेबल है, क्लासेज अवेलेबल हैं, यहाँ पर बैचेस कोर्सेज अवेलेबल हैं, जिनका आप बेनिफिट एक ही सब्सक्रिप्शन में ले सकते हैं। कई ऐसे ऑप्शनल सब्जेक्ट भी हैं जो यहाँ पर आपको मिलते हैं। <clears throat> अब यहाँ पर थोड़ा सा मैं आपको बताना चाहूँगा थोड़ा सा syllabus के बारे में। चूँकि मैं GOEGRAPHY की बारे में बात करूँगा, GOEGRAPHY मेरा सब्जेक्ट है, मैं GOEGRAPHY पढ़ाता हूँ, तो उसके बारे में थोड़ा सा यहाँ पर हम आपसे डिस्कस करेंगे। देखिए, जब syllabus की हम लोग बात करते हैं तो एग्ज़ाम के संदर्भ में अगर बात करें तो exam prelims, pre plus mains में है, दो भागों में, बाकी इंटरव्यू तो है ही। तो प्री और मेंस में है। तो प्री में आपको पता है एक सी सेट का पेपर होता है और एक जीएस का पेपर आपको देखने को मिलता है, है ना। एक जीएस का पेपर और एक सी सेट का पेपर होता है। तो सी सेट का और जीएस के पेपर को आते हैं। जीएस के पेपर में देखिए अलग-अलग सब्जेक्ट से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। वो आपका हिस्ट्री भी हो गया, वो आपका GOEGRAPHY भी हो गया, वो आपका कॉन्स्टिट्यूशन POLITY वाला पार्ट्स भी हो गया, इन्वायरमेंट भी हो गया, साइंस टेक भी हो गया, करंट हो गया, यहाँ तक कि यूपी स्पेशल से भी चीज़ों को पूछा जाता है, इकोनॉमिक्स वाला टॉपिक हो गया, उनसे भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो फिलहाल अगर हम लोग GOEGRAPHY की बात करें तो syllabus में GOEGRAPHY, अगर हम लोग प्रीलिम्स के syllabus में UPPSC का अभी हाल फिलहाल में होगा भी जब आपका एग्जाम, तो उसके संदर्भ में थोड़ा सा यहाँ पर मैं चर्चा करने वाला हूँ कि आखिर में UPPSC के प्रीलिम्स के syllabus में या कौन-कौन से वो टॉपिक्स को हम लोग कवर कर लें जिससे हमारा काम हो जाए। तो आइए थोड़ा सा बात कर लेते हैं। देखिए, अगर हम लोग GOEGRAPHY की बात करें GEOGRAPHY की बात करें तो GEOGRAPHY को भी हम लोग तीन पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। एक तो आपका GEOGRAPHY का पार्ट हो गया इंडियन GEOGRAPHY, या आप यूँ कह सकते हो फिजिकल GEOGRAPHY, फिजिकल GEOGRAPHY। एक आपका वर्ल्ड GEOGRAPHY का पार्ट हो गया और एक आपका इंडियन GEOGRAPHY का पार्ट हो गया, इंडियन GEOGRAPHY का पार्ट हो गया। यह तीन तरीके से आपके क्वेश्चन आते हैं और इनको हम लोग तीन भागों में डिवाइड कर सकते हैं। अब आपको यहाँ पर ध्यान में ये रखना है कि फिजिकल GEOGRAPHY, फिजिकल GEOGRAPHY से भी क्वेश्चन आते हैं, लेकिन फिजिकल GEOGRAPHY का अगर प्रीलिम्स के संदर्भ में हम लोग रोल देखें तो बहुत ज़्यादा रोल प्रीलिम्स के संदर्भ में हम नकार नहीं सकते हैं, लेकिन रोल इसका जो है उतना नहीं है। लेकिन आपका अगर इंडियन GEOGRAPHY के संदर्भ में बात किया जाए और वर्ल्ड GEOGRAPHY के संदर्भ में बात किया जाए, यानी खासकर इसमें मैपिंग वाला पोर्शन, आपका मैपिंग वाला जो पोर्शन होता है, जैसे इंडियन GEOGRAPHY का फिजिकल वाला पार्ट उठा लीजिए, इंडियन GEOGRAPHY का फिजिकल वाला पार्ट उठा लीजिए, जैसे कि आपका सॉइल हो गया, वनस्पतियां हो गई, इसके अलावा आपका भारत की भू आकृति फिजियोग्राफी की बात कर लें, माउंटेन पर्वत, वहाँ पे प्लेटो हो गए, घाटियाँ हो गई, दर्रे हो गए, साथ ही साथ आप रिवर वाले टॉपिक को ले लीजिए। तो यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते रहे हैं और पूछे की पूछने की भी असीम संभावनाएं इन्हीं टॉपिक से होती हैं। रही बात वर्ल्ड GEOGRAPHY, जब हम लोग पढ़ते हैं तो सेवन कॉन्टिनेंट्स की बात करते हैं और सातों महाद्वीपों के संदर्भ में अगर हम लोग बात करें तो सातों महाद्वीपों में से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्योंकि जब हम लोग वर्ल्ड GEOGRAPHY पढ़ते हैं तो वर्ल्ड GEOGRAPHY के ही यानी सारे कॉन्टिनेंट के संदर्भ में अगर बात करें तो उन कॉन्टिनेंट्स के संदर्भ में हम लोग वहाँ के फिजिकल, वहाँ के पॉलिटिकल और साथ ही साथ वहाँ के इकोनॉमिकल आर्थिकी वाले टॉपिक को भी उठा सकते हैं। कौन सा देश किस कॉन्टिनेंट में है, वहाँ की राजनीतिक या कौन सी बाउंड्री किस देश के साथ लग रही है, राजनीतिक विशेषताओं के साथ साथ वहाँ पर कौन से माउंटेन पाए जा रहे हैं, कौन कौन से प्लेटोज पाए जा रहे हैं, कौन कौन से वहाँ पर घाटियाँ हैं, पर्वत हैं, पठार हैं, इन सब पे डिस्कस हम लोग वहीं पर कर लेते हैं। क्योंकि अगर आप देखोगे तो कभी-कभी मैच करने के लिए आपको क्वेश्चन आ जाते हैं इस तरीके से। साथ ही साथ अगर हम लोग इकोनॉमिकल अगर देखें, आर्थिकी वाले पार्ट पे देखें तो कौन सी इंडस्ट्रीज कहाँ पे हैं, कौन कौन से उद्योग कहाँ कहाँ लगाए गए हैं, पर्टिकुलर वह क्षेत्र किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है। साथ ही साथ यहाँ पर परिवहन के संदर्भ में भी क्वेश्चन, मार्ग से संबंधित भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो वर्ल्ड GEOGRAPHY का रोल जो है, इंडियन GEOGRAPHY का जो रोल है अपेक्षाकृत, मैं यूँ नहीं कह रहा हूँ कि फिजिकल GEOGRAPHY की का रोल नहीं है, लेकिन उनकी तुलना में कहीं ना कहीं UPPSC में इनका रोल आपका बढ़ जाता, ठीक है ना। हाँ, अब जब वहीं हम लोग मेंस की बात करते हैं तो मेंस के संदर्भ में फिजिकल रोल GEOGRAPHY का रोल काफ़ी आपका बढ़ जाता। अब जैसे आप syllabus देखेंगे अगर syllabus पे आपने गौर किया होगा प्रीलिम्स के संदर्भ में, तो प्रीलिम्स में भारत और विश्व का भूगोल आपका syllabus में लिखा रहता है, ठीक है ना। तो वहां पर कह रहा है भारत का और विश्व का भौतिक, सामाजिक तथा आर्थिक भूगोल। ध्यान से सुनिएगा, भारत का भौतिक, सामाजिक तथा आर्थिक भूगोल, यानी इन तीनों क्षेत्रों को इंक्लूड करते हुए आपका क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है ना। यानी कहने का मतलब यहाँ पर जब आप syllabus भी पढ़ते हैं तो वहाँ पर सामान्य जानकारी की परख होनी चाहिए, ये लिखा रहता है। तो सामान्य जानकारी से तात्पर्य हो गया कि बहुत ज़्यादा डिटेल में प्रीलिम्स के संदर्भ में आपको नहीं जाना है, ठीक है ना। अगर भारत के GEOGRAPHY के संदर्भ में देखा जाए तो भौतिक, सामाजिक तथा आर्थिक भूगोल से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। वहीं भारत और विश्व के संदर्भ में भी यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आपको इनको करना क्या है, तो आपको कुछ करना नहीं है, आपको सिंपल सी बात है, अगर Unacademy से जुड़े हैं तो मेरे GEOGRAPHY के वीडियोस को देखिए, GEOGRAPHY के वीडियोस को देखिए, और साथ ही साथ आपको एक काम करना है कि आप जितने भी प्रैक्टिस कर सकते हैं, जितने एमसीक्यू सॉल्व कर सकते हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं उनको सॉल्व कर सकते हैं, उनको करने का प्रयास करिए। मैं यहाँ पर कुछ आपको थोड़ा सा बता देता हूँ कि प्रीलिम्स में कौन कौन से टॉपिक को अगर आप कवर कर लें तो आपका काम बन जाएगा। तो कुछ टॉपिक्स मैं बता दूं, जैसे आप फिजिकल GEOGRAPHY पढ़ते हैं, फिजिकल जियो GEOGRAPHY की बात करते हैं, तो फिजिकल GEOGRAPHY में भी आपको एक चीज़ ध्यान में रखना है। देखिए फिजिकल GEOGRAPHY में सारी चीज़ें आपको फिलहाल नहीं जानना है, लेकिन कुछ टॉपिक हैं, जैसे कि फॉर मैं यूं कहूं ऐसे कि <clears throat> ऐसे समझिए, जैसे इंडिया और उसका इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ अर्थ, तो internal structure of the earth में बहुत ज़्यादा डिटेल में आपको नहीं जाना, कुछ बेसिक नॉलेज। जैसे अगर हम लोग भारत के संदर्भ में पृथ्वी के आंतरिक संरचना की बात करें तो पृथ्वी की आंतरिक संरचना कौन सी परत किससे बनी हुई है, उसकी गहराई कितनी है, साथ ही साथ उसका नेचर क्या है, कौन से तत्व से बनी है, कौन से खनिजों से बनी है। साथ ही साथ आपको बताना है कि यहाँ पर जो इन परतों को अलग करने वाले डिसकंटिन्यूटीज हैं, यानी असंबद्धताएं हैं, उनको किस किस नाम से जाना जाता है। यहाँ पर इन परतों के संदर्भ में अगर बात करें तो भूकंपीय तरंगे किस परत में पहुंचती हैं, किस परत में उनकी स्पीड कम हो जाती है। तो कहने का मतलब बेसिक नॉलेज, हल्का सा इसके बारे में नॉलेज प्रीलिम्स के संदर्भ में आपको जानना होगा। अगर हम लोग मान लीजिए कि वॉल्केनिक वाला चैप्टर पढ़ रहे हैं, वॉल्केनो, तो वॉल्केनो के संदर्भ में हमको, तो वॉल्केनो के संदर्भ में जैसे क्वेश्चन हो गया, वह कौन-कौन से क्षेत्र हैं जहां पर वॉल्केनोज ज़्यादा आते हैं।
कौन कौन से वॉल्केनोस कहाँ कहाँ पर सिचुएटेड हैं इनके संदर्भ में, जैसे इटली में कौन कौन से वॉल्केनोस हैं, अगर आप देखो साउथ अमेरिका में कौन कौन से वॉल्केनोज हैं, तो पर्टिकुलर उस वॉल्केनो की और वॉल्केनो का प्लेस कहाँ पर वह सिचुएटेड है या वह वॉल्केनो कहाँ पर पाए जाते हैं, इनसे संबंधित जानकारी, बेसिक जानकारी आपको होनी चाहिए। साथ ही साथ अगर हम लोग बात करें वॉल्केनो के संदर्भ में, केवल इतना ही नहीं, अगर हम लोग बात कर लें कि वॉल्केनो कौन सा किस प्रकार का वॉल्केनो है, जैसे कभी-कभी आपको दे दिया कि यहाँ पर वॉल्केनो है और यहाँ पर प्रकार है, या हो सकता है यहाँ पर वॉल्केनो दे दे और किस कंट्री से वो रिलेटेड है, तो वॉल्केनो दे दिया, पता चला शांत वॉल्केनो है, शांत ज्वालामुखी है, या एक्टिव वॉल्केनो है, या आपका सक, सक्रिय ज्वालामुखी है, या सुसुप्त ज्वालामुखी है। तो अगर आप जानते रहेंगे तो इनके भी संदर्भ में आपको बात कर लेंगे कि हाँ कैसे कैसे कौन कौन से वॉल्केनिक हैं। तो इस तरीके से भी क्वेश्चन हो सकते हैं। कुछ बेसिक चीज़ें आपको, जैसे ग्रेनाइट और बेसाल्ट, अगर हम लोग चट्टानों के संदर्भ में बात कर लें तो चट्टानों के संदर्भ में अगर हम लोग यहाँ पर देखें तो कौन सी चट्टान किस प्रकार की चट्टानें हैं, उनका रूप परिवर्तन के साथ कौन से चट्टानों का निर्माण होता है। साथ ही साथ अगर हम लोग इग्नियस रॉक्स की बात कर रहे हैं, इग्नियस रॉक्स के साथ साथ अगर हम लोग बात कर लें, जैसे इग्नियस की बात किए, इग्नियस के साथ साथ अगर हम लोग बात कर लिए मेटामॉर्फिक यानी आग्नेय, कायांतरित तथा अवसादी चट्टानों की विशेषताएं क्या होती हैं, तो विशेषताओं के संदर्भ में स्टेटमेंट के रूप में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल कि आग्नेय चट्टानों की विशेषताएं निम्नलिखित में से कौन सी विशेषताएं आग्नेय चट्टानों के संदर्भ में, आपको हो सकता है कि कथन कारण के संदर्भ में भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो बेसिक नॉलेज इसके भी संदर्भ में ध्यान में रखिएगा। एक चीज मैं और कह दूं, वॉल्केनिक से रिले, से रिलेटेड आपका जो लैंड फॉर्म है, यानी कौन-कौन से लैंड फॉर्म का निर्माण होता है, जैसे बैकोलिथ, फैकोलिथ हो गया, डाइक हो गया, सिल हो गया, साथ ही साथ यहाँ पर गीजर हो गया, लावा शंकु हो गया। तो लावा के संदर्भ में भी पूछा जा सकता है, इसकी स्थलाकृतियों के संदर्भ में पूछा जा सकता है कि कौन सा बाह्य स्थलाकृति है वॉल्केनो की या कौन सी आंतरिक स्थलाकृति है, इस संदर्भ में आपके क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं या जाते रहे हैं। वहीं पर आपको माउंटेन्स हो गए, माउंटेन्स के प्रकार, कौन सा किस प्रकार का माउंटेन्स है और यह माउंटेन्स कहाँ पर किस देश में लोकेटेड है और किस प्रकार का है, इससे भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। कौन सा माउंटेन कहाँ पर किस देश में है, साथ ही साथ आपका वह किस प्रकार का माउंटेन है, इसके संदर्भ में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। छोटी बेसिक चीज़ें जैसे प्लेटो हो गया, तो प्लेटो वाला तो हम लोग वर्ल्ड GOVERMENT में जब पढ़ते हैं तो वर्ल्ड GOVERMENT में चीज़ों को हम लोग कवर कर लेते हैं, अलग-अलग देशों में अलग-अलग प्लेटोज के संदर्भ में वर्ल्ड GOVERMENT में भी चीज़ें प्राप्त हो जाती हैं। ये अगर हम लोग फिजिकल GOVERMENT की बात करें जैसे प्लेटो के संदर्भ में, तो कितने प्रकार के प्लेटो होते हैं, उनकी विशेषताओं के संदर्भ में, लेकिन कौन से देश में कौन से प्लेटो पाए जा रहे हैं इसके संदर्भ में हम लोग वर्ल्ड GOVERMENT वाले टॉपिक में कवर कर लेते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से हो गया। इसके अलावा आप देखिए जैसे जल धाराएं हैं, जलधाराओं से अच्छे खासे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो जलधाराओं को आपको ओशिनोग्राफी वाले टॉपिक में कवर करना है। कौन कौन से विंड हैं, कौन कौन से विंड कहाँ प्रवाहित हो रही हैं, कौन कौन सी पवनें कहाँ प्रवाहित हो रही हैं। जैसे कभी आप देखिए लोकल विंड, तो लोकल विंड के संदर्भ में क्वेश्चन पूछ लेता है, यह लोकल विंड कौन से देश से रिलेटेड है, किस देश में प्रवाहित हो रही है। जैसे फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि आपको पता है <clears throat> यहाँ पर चिनूक प्रवाहित होती है, यहाँ पर जोंडा प्रवाहित होती है, यहाँ पे हरमेंटर प्रवाहित होती है, यहाँ पे मिस्ट्रल है, यहाँ पे सिरोक्कू है, और उसी तरीके से भारत में लू है, जापान में यामो है, ठीक है ना, ऑस्ट्रेलिया में ब्रिक फील्डर है, ठीक है ना। तो कहने का मतलब कौन सी लोकल विंड कहाँ पर प्रवाहित हो रही है यह भी आपको जानने की जरूरत है। उसका नेचर क्या है, कोल्ड है या वार्म करेंट है, इसके संदर्भ में भी आपको ध्यान में रखना। विंड है, कोल्ड है या वार्म विंड है, कहाँ पर चलती है, उसका डायरेक्शन क्या है, अगर उसके संदर्भ में कोई विशेषताएं हैं तो उनको भी आपको ध्यान में रखना है, यह भी ध्यान में रखना होगा, ठीक है। तो ये भी टॉपिक हो गया। तो कुल मिला के देखिए फिजिकल GOVERMENT से भी बहुत ज़्यादा डिटेल में प्रीलिम्स के संदर्भ में नहीं जाना है, बहुत ज़्यादा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। प्रीलिम्स में बेसिक चीज़ों से ही क्वेश्चन अगर आपसे फिजिकल GOVERMENT से पूछे जा रहे हैं तो पूछे जा रहे हैं। वही चीज़ आपका वर्ल्ड GOVERMENT और वही चीज़ आपका इंडियन वाला। तो इंडियन GOVERMENT में भी आपका फिजिकल वाले पार्ट को ज़्यादा कवर कीजिएगा, उसका इंपॉर्टेंस आपको ज़्यादा देखने को प्राप्त होता है, ठीक है। तो ये कुछ आपका टॉपिक है जिनके बारे में मैंने आपको बता दिया है। बाकी अगर आप प्रीलिम्स के syllabus के संदर्भ में बात करेंगे तो प्रीलिम्स का syllabus जो है बेसिक नॉलेज के बारे में ही बात करता है, आर्थिकी, सामाजिक तथा भौतिक भूगोल के संदर्भ में बात करता है, फिजिकल वाले फिजियोग्राफी के संदर्भ में बात करता है, ठीक है ना। तो ये आपकी चीज़ें हैं। बाकी फिर से मैं लास्ट में आपको बता दूं, Unacademy प्लस से आप जुड़ सकते हैं और उसके लिए अलग-अलग यहाँ पर चार्जेज हैं, इस कोड का यूज़ करिएगा। साथ ही साथ आपको मैं बता दूं, यह जो बैच स्टार्ट हो रहा है ट्वेंटी फोर्थ से स्टार्ट हो रहा है, तो कोशिश करिए उससे पहले Unacademy से जुड़िए और इसका लाभ उठाइए और अपनी तैयारी को आप अंतिम लेवल तक, यानी इसको ये नहीं हो कि प्रीलिम्स निकाल लिया तो मेंस में रह गए, मेंस निकाल लिया तो ये सारी तैयारी आपको यहाँ पर की जाएगी।